Welcome to A Shah's Young IAS. हमने लास्ट वीडियो बनाया था Science 2 के second chapter life processes in living organisms का पार्ट 1 वीडियो, जिसमें हमने सिलेबस कवर किया था till up to cell division. तो अब ये, ये वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Cell division से। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है सिलेबस का। तो cell division essential life process. तो यहाँ शुरू होता है पहले सवाल से, can you tell me what happens to the cells of injured tissue. तो जब हमको कोई इंजरी हो जाती है, जख्म हो जाता है, तो उस वहाँ पे जो सेल्स है उनका क्या होता है? तो वो सेल्स जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, वो मर जाते हैं वो सेल्स, और उनकी जगह पे फिर नए सेल्स आते हैं, हमारी हीलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। तो जो नए सेल्स होते हैं वो कैसे बनते हैं, तो वही यहाँ पे Cell division में हमको समझ में आएगा। सेकेंड सवाल है whether new cells are formed during healing of wounds. Of course yes, new cells बनते हैं। तो वो नए सेल्स कैसे बनते हैं, क्या होते हैं, वो हम देखेंगे। थर्ड सवाल है do the plants get injured when when we pluck the flowers. मतलब जब प्लांट से हम फ्लावर्स प्लक करते हैं क्या उनको इंजरी होती है? तो हाँ, प्लांट्स भी लिविंग थिंग्स है, तो उन्हें उन्हें भी सेंसेशन होता है, दो उनके पास नर्वस सिस्टम नहीं है ऐसे as advanced animals humans have, पर उनको भी सेंसेशन होता है। And how are those wounds healed? तो ऑफकोर्स उनको वुंड्स है, अगर इंजर्ड है तो वुंड्स है, वहां पे भी उनको प्लक फ्लावर प्लक किया है तो वो कैसे हील होता है, तो वहां पे भी Cell division होता है, नए सेल्स ग्रो होते हैं, तो वो हम यहाँ पे सीखेंगे। फिर फोर्थ सवाल है how does the growth of any living organism occur. तो जो है छोटा बच्चा पैदा होता है, छोटे से वो बड़ा होता है, उसकी साइज बड़ी होती है, उसके हाथ, फिंगर्स, आप हर ऑर्गन देखेंगे तो कैसे वो ग्रोथ कैसे होता है, तो वो ग्रोथ भी Cell division के थ्रू ही होता है। तो does the number of cells in their body increase? हाँ, इंक्रीज होते हैं। तो यस इंक्रीज होते हैं, तो कैसे इंक्रीज होते हैं वो Cell division से ही हमको समझेगा। फिफ्थ सवाल है how the new individuals of a species is formed from existing one of same species. मतलब बच्चे पैदा होते हैं तो बच्चे कैसे बनते हैं, बच्चे पैदा कैसे होते हैं इन द सेंस कि उनके जो सेल्स है, सेल फॉर्मेशन कैसे होता है, सेल्स कहाँ से आते हैं, और वो Cell division होके फिर पूरा जो है इंडिविजुअल कैसे बनता है, तो वो भी हम देखेंगे Cell division में। तो अब Cell division जो होते हैं वो दो मेन टाइप के होते हैं। तो two types of cell division होते हैं, Mitosis और मियोसिस। Mitosis होता है somatic cell and stem cells में, और मियोसिस होता है जर्म सेल्स में। तो अब सबसे पहले हमको ये समझने की जरूरत है कि सोमैटिक सेल क्या होता है, स्टेम सेल क्या होता है और जर्म सेल क्या होता है, तो हम वो देखेंगे पहले। तो सोमैटिक सेल्स मतलब कि जो भी हमारी बॉडी में सेल्स है, सारे सेल्स है, ऑलमोस्ट एवरीथिंग, हमारी स्किन, मसल्स, ब्लड वगैरह सब कुछ, ये सोमैटिक सेल्स है।
जर्म सेल्स जो होते हैं वो सेल्स है जो रिप्रोडक्शन में काम आते हैं। तो जो स्पर्म सेल्स और एग सेल्स होते हैं मेल्स और फीमेल्स में रिस्पेक्टिवली, उनको जर्म सेल्स कहते हैं। उनके अलावा बाकी सारे सेल्स हमारी बॉडी में सोमैटिक सेल्स है। और एक तीसरी कैटेगरी है स्टेम सेल्स। स्टेम सेल्स मतलब जब नए सेल्स बनते हैं, जो बच्चा पैदा भी होता है, जब बच्चे का इनिशियल जो बच्चा नौ महीने पेट में होता है तब वो जो उसका डेवलपमेंट भी हो रहा है, तो जो इनिशियल सेल्स होते हैं वो स्टेम सेल्स होते हैं। फिर उसमें भी सेल डिफ्रेंसिएशन होके वो अलग अलग टाइप के बन जाते हैं। तो तीन मेन हमको ये समझना है कि कौन तीन मेन टाइप्स जो वर्ड्स है, ये सोमैटिक सेल्स, जर्म सेल्स और स्टेम सेल्स, ये क्लियर होना चाहिए। तो अब जाते चैप्टर पे भी, तो वही यहाँ पे लिखा है। तो Mitosis हमको याद रखना है। Mitosis होता है सोमैटिक सेल्स और स्टेम सेल्स में, जर्म सेल्स के लिए मियोसिस होता है। तो Mitosis और मियोसिस में क्या फर्क है जब हम समझेंगे तो इसमें ये भी क्लियर हो जाएगा कि ये क्यों सोमैटिक सेल स्टेम सेल में होता है और ये वाला मियोसिस क्यों जर्म सेल्स में होता है। तो ये है स्ट्रक्चर ऑफ अ सेल। तो सेल में ये एनिमल सेल है क्योंकि रिजिड स्ट्रक्चर नहीं है इसका, सेल वॉल नहीं है। तो ये न्यूक्लियस होता है बीच में, और बाकी ये जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर बाकी और सेल ऑर्गेनल्स भी होते हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया है। यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया हमने पार्ट वन वीडियो में देखा साइंस के चैप्टर में, Life Processes चैप्टर में, कि सेल्यूलर respiration के लिए माइटोकॉन्ड्रिया इंपॉर्टेंट है। ये राइबोसोम है जो हमने साइंस वन, साइंस के Chapter 1 में देखा, science 2 के Chapter 1 में, जहाँ प्रोटीन सिंथेसिस, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, ट्रांसलोकेशन होता है। तो ट्रांसलेशन जो आर आर एन ए भी इंपॉर्टेंट इन्वॉल्व होता है यहाँ पे, तो राइबोसोम से प्रोटीन सिंथेसिस होता है। तो ये है, तो ये सेल स्ट्रक्चर है। हमको स्ट्रक्चर ऑफ सेल पता होना चाहिए कि बीच में न्यूक्लियस है, बाकी का साइटोप्लाज्म है, क्योंकि जब Cell division होगा तो न्यूक्लियस भी डिवाइड होता है और साइटोप्लाज्म भी डिवाइड होता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। फिर उसके अलावा ये क्रोमोसोम जो है, आगे क्रोमोसोम्स के बारे में ही आएगा, तो ये क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर हमको समझना चाहिए। क्रोमोसोम क्या होते हैं? ये डीएनए, जो हमारे न्यूक्लियस में डीएनए है, तो डीएनए पूरा जो लपटा हुआ होता है उसको ही क्रोमोसोम कहते हैं। क्रोमोसोम उससे ही बना है, तो इट्स मेड ऑफ डीएनए। और क्रोमोसोम के ये जो दो स्ट्रैंड्स, दो पार्ट्स है, उनको क्रोमैटिड्स कहते हैं, सिस्टर क्रोमैटिड्स। तो ये दो sister chromatids है। बीच में जो पॉइंट होता है जहां से ये जुड़े हुए उसको सेंट्रोमर कहते हैं। जो एंड है, टेल है, तो उसको टेलोमर कहते हैं, टीलोमर। और ऊपर के आर्म को पी आर्म, नीचे के आर्म को क्यू आर्म। ये इंपॉर्टेंट है, आपके चैप्टर में भी ये इसका डायग्राम है, तो वो हमको समझना है। ये देखिए, ये रहा। तो ये आपको बॉक्सेस फिल करने हैं। ये है पी आर्म, बीच में ये है सेंट्रोमर, ये है क्यू आर्म और ये है डीएनए। तो ये डीएनए स्ट्रैंड से जो क्रोमोसोम बना है वो दिया गया है। ये डायग्राम ऑलरेडी बोर्ड एग्जाम में पूछ चुके हैं, 2019 में ये दो मार्क का सवाल था।
अब हम देखेंगे Mitosis और मियोसिस। ये एक स्टेटमेंट भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लिखा हुआ है before any type of cell division the cell doubles up its chromosome number present in its nucleus. तो chromosome नंबर होता है, एक नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होता है, जैसे ह्यूमंस में स्पेसिफिक नंबर है 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 पेयर्स। तो ये एन जो है n is equals to 23, तो हमारे chromosome नंबर है पेयर्स में होते हैं, जोड़ी में होते हैं, इसलिए उसको 2n नाम दिया गया है, मतलब 23 पेयर्स होते हैं। तो ये पेयर्स भी क्यों होते हैं, क्योंकि हमको एक एक दोनों का फर्स्ट chromosome का एक एक हमको हमें पेरेंट से मिलता है, फादर से और मदर से एक एक मिलता है। तो हर एक Cell division, कोई भी Cell division हो रहा हो, Mitosis या मियोसिस, उससे पहले ये नंबर डबल हो जाता है, 4n हो जाते हैं ये। तो हम वो देखेंगे कैसे होता है, क्या है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के अलग अलग नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। जैसे पी प्लांट में 14 है, सनफ्लावर में 34 है, कैट में 38 है, ह्यूमंस में 46 है, डॉग्स में हमसे भी ज्यादा है, तो वही है। तो ये ह्यूमंस के 46 क्रोमोसोम्स है, मतलब 23 पेयर्स। तो ये ऐसे दिखते क्रोमोसोम्स। तो ये पेयर्स जो है वो सिमिलर क्रोमोसोम्स होते हैं। तो ये एक मतलब एक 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 पेरेंट से मिलता है, ये मदर से, ये फादर से, ऐसे। तो ये 22 पेयर्स जो है उनको ऑटोसोम्स कहते हैं, और जो ट्वेंटी थर्ड पेयर है chromosome का उसको सेक्स chromosome कहते हैं। उससे सेक्स डिटरमिन होता है। और ये क्रोमोसोम्स हमारे हर एक न्यूक्लियस, मतलब हर एक सेल में, हर एक न्यूक्लियस में है। तो 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। तो वही है, तो Cell division होगा तो वही है, दो सेल बनेंगे तो दोनों सेल में भी ये क्रोमोसोम्स हो गए। तो ये देखिए आप, सेक्स क्रोमोसोम्स जो है ये एक्स और वाई होते हैं, मतलब एक्स एक्स होता है तो फीमेल में एक्स एक्स होता है और मेल्स में एक्स वाई। तो जब हम बच्चा पैदा भी होता है तो ये दो, दोनों है, मतलब जैसे मैंने कहा एक एक हर एक पेरेंट से मिलेगा। तो हम हमको भी हमारे पेरेंट्स से एक मदर से एक फादर से मिला है, तो ये एक्स और वाई में भी एक मदर से मिलता है, एक फादर से मिलता है। तो मदर से तो एक्स ही मिल सकता है, फादर से अगर एक्स मिला तो एक्स एक्स होगा तो लड़की पैदा होगी, और अगर फादर से वाई मिला तो वो एक्स वाई हो जाएगा तो लड़का होगा। तो ऐसे होता है ये पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स। ऑटोसोम्स मतलब 22 पेयर्स ऑटोसोम्स है, इनको Homologous chromosomes भी कहते हैं। Homologous chromosomes मतलब सेम है, सिमिलर है, मतलब पेयर वन पेयर टू। तो मदर के भी पेयर वन से एक मिला है हमको, फादर के पेयर वन से एक मिला है, ऐसे करके। तो ये इनहेरिटेंस में भी इसका इंपॉर्टेंस है। तो ये आप देख सकते हैं, people have 46 chromosomes, 23 pairs, 22 pairs are homologous, मतलब एक जैसे होते हैं। लेकिन जो ट्वेंटी थर्ड पेयर है, जैसे वो एक्स वाई होगा तो एक्स अलग दिखता है, वाई अलग होता है। तो एक्स वाई जो होता है वो होमोलोगस नहीं है, फीमेल्स में वो भी होमोलोगस है, दोनों एक्स एक्स है। तो 22 पेयर्स तो हम सबके Homologous chromosomes होते हैं, ऑटोसोम्स होते हैं, एक पेयर सेक्स chromosome है।
तो ये है, तो ये आप देख सकते हैं chromosome from mother, chromosome from father. तो जो ये थोड़ा कलर डिफरेंस है, यहाँ पे इतना क्लियरली नहीं दिख रहा है, पर दोनों का थोड़ा ग्रे और ग्रीन कलर है। तो ये ग्रे कलर जो है ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे मदर से मिला और ये फादर से मिला। तो ये पूरा है जैसे, तो एक्स पहले आता है, वाई बाद में आता है। तो ये वाला मदर है, ये वाला फादर है। तो ये है। तो chromosomes are matched in homologous pairs. तो दो पेयर्स जोड़ी में होते हैं, तो, तो जैसे हमने देखा 23 पेयर्स है, तो 46 क्रोमोसोम्स हर एक जोड़ी में है। तो ये जो दो पेयर्स है उनको Homologous chromosomes कहते हैं। तो उनके अंदर जो जीन्स है सेम ट्रेट्स की जीन्स है, मतलब कि जो ट्रेट्स है जैसे कि हर एक चीज, स्किन का कलर, बाल का कलर, तो वो हर एक सिमिलर ट्रेट के जीन्स उनके ऊपर होते हैं। तो वो लोकेशन हर एक जीन्स का एक एक स्पेसिफिक लोकेशन है कि chromosome नंबर 1 2 3 किस पे होगा वो। तो जो chromosome नंबर 1 है तो दोनों सिमिलर ट्रेट्स कैरी करते हैं, they contain genes for the same traits. और जो लास्ट एक पेयर है वो जो है सेक्स chromosome है। और ये सोमैटिक सेल्स मतलब हमने ऑलरेडी देखा, सोमैटिक सेल्स, जर्म सेल्स और स्टेम सेल्स। तो सोमैटिक सेल्स मतलब हर एक सेल, स्किन का सेल है या बाल का सेल है, जो भी है, हर एक बॉडी पार्ट का सेल जो है एक्सेप्ट जर्म सेल्स, वो सारे सोमैटिक सेल्स होते हैं। तो उनके, उनके अंदर ये each species contain specific number of chromosomes. तो वो ये है ह्यूमंस के अंदर वो स्पेसिफिक नंबर है 46, 23 पेयर्स। और ये तो ये Homologous chromosomes है। और ये एक एक जो है, ये एक chromosome के अंदर ही ये जो दो, दो जॉइंट है सेंट्रोमर पे, इन दोनों को sister chromatids कहते हैं, राइट। तो ये टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लियर होने चाहिए समझने के लिए। तो अब हम देखेंगे Cell division में भी ये आप देख सकते हैं दो क्रोमोसोम्स है, तो मतलब कि ये एक पेयर है chromosome नंबर 1, समझो ये मदर से मिला ये फादर से मिला। तो chromosome नंबर 1 जो है ये पेयर जो है इनके पहले डबल होते हैं, मतलब कि ये जो ऐसा शेप बनता है उनके sister chromatids बनती है। तो जनरली जो सेल न्यूक्लियस में जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो क्लियरली ऐसे स्ट्रैंड्स में होते हैं, वो ऐसे थिक और शॉर्ट नहीं होते। वो जब Cell division होना होता है तब वो थिक और शॉर्ट बनते हैं और ऐसे sister chromatids बनते हैं। तो ये दोनों chromosome नंबर 1 है उनके sister chromatids बनेंगे, तो ये डबल नंबर हो गया, ऐसे क्रोमैटिड्स मतलब एक्चुअली डबल हो गए, तो ये एक का डबल हो गया। और फिर उसके बाद इनका डिवीजन में ये Mitosis डिवीजन बताया गया है, तो उसका डिवीजन कैसे होता है वो हम डिटेल में अब देखेंगे अभी कि कैसे Cell division में देखो दो डबल हो गए और फिर डबल में से एक एक दो सबकी एक एक जोड़ी जा रही है। तो ये जो है स्पिंडल फाइबर्स होते हैं, हम डिटेल में देखेंगे चैप्टर में। तो ये जो है पूरा होके जो दो बन गए, तो ये देखो फर्स्ट जो क्रोमो जो न्यूक्लियस था वैसा ही ये भी दिख रहा है, ये सेल जो है वैसा ही ये भी है, तो डॉटर सेल्स बोलते हैं इनको। तो ये टर्म्स भी इंपॉर्टेंट है, डॉटर सेल्स, sister chromatids. तो ये है।
तो अब जाते हैं चैप्टर पे भी। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि before any type of cell division mitosis में भी और मियोसिस में भी जो क्रोमोसोम नंबर है वो डबल हो जाते हैं, तो ये sister chromatids बनते। तो अब Mitosis के स्टेप्स देखते हैं। Mitosis में भी पहले दो मेन स्टेप्स हो गए कि न्यूक्लियस को भी डिवाइड होना है और बाकी का पूरा साइटोप्लाज्म जो सेल का है वो भी डिवाइड होना है। तो दो स्टेप्स हो गए, that is karyokinesis and cytokinesis. Karyokinesis मतलब न्यूक्लियस का डिवीजन, न्यूक्लियर डिवीजन, और साइटोकिनेसिस मतलब साइटोप्लाज्म का डिवीजन, साइटोप्लाज्मिक डिवीजन। और साइटोप्लाज्म डिवीजन सिंपल होता है, कैरियोकिनेसिस के चार स्टेप्स है Mitosis में, तो हम देखेंगे। और ये Mitosis हमको याद रखना है सोमैटिक और स्टेम सेल्स में ही होता है, वो हम देखेंगे और डिटेल आएगा तब हम समझेंगे कि ये सोमैटिक और स्टेम सेल्स में क्यों होता है और जर्म सेल्स में क्यों अलग Cell division है मियोसिस। तो अब कैरियोकिनेसिस के चार स्टेप्स देखेंगे, प्रोफेज, मीटाफेज, एनाफेज और टेलोफेज। टेल लास्ट में आएगा टी, तो टेलोफेज एंड में होता है, वो याद रखना है। तो, तो यहाँ पे प्रोफेज में अब हम देखते हैं प्रोफेज में क्या होता है। तो ये आपका यहाँ पे सेल दिया गया है, ये न्यूक्लियस है, साइटोप्लाज्म और ये बीच का न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस में अभी क्या होता है, प्रोफेज में जो क्रोमोसोम्स है एक्चुअली थिन, पतले होते, थ्रेड लाइक होते, वो अभी कंडेंस होना शुरू करते और शॉर्ट बनते, शॉर्ट एंड थिक बनते। तो ये लाइंस जो है वो शॉर्ट और थिक बनेगी। तो ये शुरू होता है हमारा first stage of cellular division mitosis. तो Cell division ऑफ Mitosis. तो ये आप देख रहे हैं ये शॉर्ट और थिक बन गए क्रोमोसोम्स, और फिर वो लोग डबल हो जाते हैं जैसे हमने देखा, तो sister chromatids बन जाते। तो डबल होके ऐसे sister chromatids के पेयर्स में आ जाते। पहले वो ऐसे होते, लाइंस होती है, लाइंस छोटी थिक बनती है और फिर ऐसे क्रोमोसोम नंबर जैसे हमने देखा क्रोमैटिड्स डबल हो जाते हैं। तो ये टू एन का फोर एन हो गया, तो sister chromatids बनते हैं। और सेंट्रियोल होता है, सेल के अंदर एक सेंट्रियोल होता है, ये सेल ऑर्गेनेल है, एक पॉइंट होता है यहाँ पे, ये जो दिख रहा है ये सेंट्रियोल है। सेंट्रियोल भी डुप्लीकेट हो जाता है, मतलब दो सेंट्रियोल बन जाते हैं। तो ये भी प्रोफेज में ही हो रहा है, दो सेंट्रियोल बने, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, हाँ, और एक दो, दो, दो अपोजिट साइड्स पे, वो दो पोल्स पे, सेल के दो अपोजिट साइड्स पे ये सेंट्रियोल चले जाते हैं। और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, जो न्यूक्लियस है बीच का ये न्यूक्लियस, उसके ऊपर एक कवरिंग जो होती है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और न्यूक्लियस के अंदर एक व्हाइट कलर ये दिख रहा है आपको न्यूक्लियोलस, ये अभी डिसअपियर होना शुरू हो जाते हैं। ये सारा होता है प्रोफेज में, फर्स्ट फेज में, ठीक है।
हमने ऑनलाइन अपने चैनल पे स्टार्ट किया है अपलोड करना Maharashtra state board standard 10th SSC के सब्जेक्ट्स के videos. तो हमने साइंस का अपलोड किया है, मराठी अपलोड किया है, हिस्ट्री अपलोड किया है और हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, स्टूडेंट्स को बहुत अच्छा लग रहा है। हमने Chapters के कंप्लीट Explanation अपलोड किए, डिमांड्स है कि हम चैप्टर के पीछे के सवाल के भी videos बनाएं और हम सारे सब्जेक्ट्स के सारे videos अपलोड करें। हम।
फिर आता है मेटाफेज। तो मेटाफेज में क्या होता है, मेटाफेज में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पूरा डिसअपियर हो गया है। देखो ये अलग से न्यूक्लियस दिख ही नहीं रहा, पूरा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर हो जाता है कंप्लीटली।
और क्रोमोसोम्स जो है वो पूरे कंडेंस होके क्लियरली विजिबल हो जाते हैं यहाँ पे, और सारे क्रोमोसोम्स एक पैरेलल लाइन में अरेंज हो जाते हैं इक्वेटोरियल प्लेन। मतलब ये दो अगर पोल्स है, जैसे अर्थ के दो पोल्स होते तो एक इक्वेटर होगा ना बीच में, तो वो इक्वेटोरियल प्लेन में ऐसे सेंट्रल प्लेन में वो अरेंज हो जाते हैं। अब हम अगर ऊपर नीचे पोल्स लेंगे तो इक्वेटर हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, अगर लेफ्ट राइट पे पोल्स लिया है तो ये प्लेन इक्वेटोरियल प्लेन वर्टिकल है, इसलिए तो ये एक सेंट्रल लाइन में ऐसे सेंट्रल प्लेन में ये क्रोमोसोम्स लाइन से अरेंज हो जाते हैं। और यहाँ पे फिर आते हैं ये लाइंस, ये जो आपको यहाँ पे रेश, रेशे दिख रही है, ये special type of flexible protein fibres है, इनका नाम है स्पिंडल फाइबर्स। तो ये स्पिंडल फाइबर्स बनने लगते हैं और ये सारे अटैच हो जाते हैं सेंट्रियोल से और हर एक ये क्रोमोसोम के सेंट्रोमर से। सेंट्रोमर हमने देखा था यहाँ पे, ये बीच का जो हिस्सा है सेंट्रोमर, तो सेंट्रोमर और सेंट्रियोल को कनेक्ट करते हुए ये लाइंस बन जाती है, स्पिंडल फाइबर्स बन जाते हैं। और फिर क्या होता है, थर्ड स्टेज आता है एनाफेज। एनाफेज में क्या होता है, एनाफेज में ये पुल करने लगते हैं, ये हर एक जो है ये स्पिंडल फाइबर्स और ये जो sister chromatids जो है वो अलग हो जाते हैं। तो हर एक क्रोमोसोम के जो दो sister chromatids थे ना, तो दोनों एक एक को एक एक साइड पे दोनों चले जाते हैं। तो sister chromatids of each chromosome separate और वो अपोजिट डायरेक्शन में पुल किए जाते हैं और separate sister chromatid, separated sister chromatids जब अलग हो जाते हैं तो ये पूरा जो है इसको बोलते हैं फिर डॉटर क्रोमोसोम। तो ये दोनों एक एक डॉटर क्रोमोसोम हो गया, एक एक्स को मिला एक इधर मिला, तो दोनों को एक एक मिला है, तो ये डॉटर क्रोमोसोम्स है, sister chromatids डॉटर क्रोमोसोम्स। तो ये पूरा एनाफेज कंप्लीट हुआ। फिर क्रोमोसोम्स पूरा एक साथ सब हर एक sister क्रोमैटिड एक एक को मिलके sister chromosomes डॉटर क्रोमोसोम्स बन गए। उसके बाद जो है यहाँ पे अब लास्ट स्टेज आना है टीलोफेज, जिसके अंदर टेलोफेज में होगा क्रोमोसोम्स पूरे अपोजिट पोल्स पे पहुंच के अगेन थिन थ्रेड लाइक बन जाते हैं, जैसे क्रोमोसोम्स ओरिजिनली होते हैं। तो सिंगल स्ट्रैंड ही अभी। और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, हर एक सेट ऑफ क्रोमोसोम्स का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन जाता है और दो अलग न्यूक्लियर बन जाते हैं। ये देखो, ये दो डॉटर न्यूक्लियर बन गए, तो ये टीलोफेज है। तो अब फिर से ये फोर एन था, sister chromatids बने इसलिए, अब यहाँ पे फिर से दोनों में एक एक आ गए अलग होके, तो ये दोनों को फिर से टू एन टू एन मिल गए, मतलब डॉटर न्यूक्लियर है ये। अभी डॉटर सेल्स कब बनेंगे, जब साइटोप्लाज्म भी डिवाइड हो जाएगा। तो टेलोफेज में डॉटर न्यूक्लियर बना, न्यूक्लियस दो टुकड़े हुए, अब साइटोप्लाज्म भी अलग हो जाएगा। तो जैसे कैरियोकिनेसिस कंप्लीट होता है, साइटोकिनेसिस शुरू होता है कैरियोकिनेसिस के बाद, और साइटोप्लाज्म भी फिर डिवाइड हो जाता है, तो दो नए सेल्स बन जाते हैं और इनको कहते हैं डॉटर सेल्स। ये दो डॉटर न्यूक्लियर है और ये दो डॉटर सेल्स बन गए। तो ये है। तो ये कैसे होता है साइटोकिनेसिस भी, एक नॉच बन जाता है दोनों सेल के यहाँ पे बीच में एक नो एट इक्वेटोरियल प्लेन पे ही वहां पे एक नॉच बन जाता है और वो नॉच एक्चुअली ये नॉच एनिमल सेल्स में होगा, प्लांट सेल्स जैसे हम देखते हैं सेल वॉल होती है, तो वहां पे नॉच नहीं, पॉइंट नहीं होती है, वहां पे एक लाइन होती है, प्लेट होती है, तो वो प्लेट पे पूरा डिवीजन होता है, तो वो सेल प्लेट होती है। In case of plants instead of notch there is a cell plate along the mid line of the cell, और फिर साइटोप्लाज्म भी सेपरेट हो जाता है, साइटोकिनेसिस कंप्लीट होता है, पूरा Cell division जो है Mitosis कंप्लीट हो गया और दो नए सेल्स बन गए, मतलब सिंगल सेल से दो नए सेल्स बने। तो Mitosis से ही हमारे बॉडी की ग्रोथ होती है। जब सेल्स होते हैं वो सेल्स डिवाइड हो हो के और ग्रो होते हैं। इवन अगर बॉडी पार्ट में कहीं पे वुंड कुछ हो गया तो उसके अंदर भी सेल्स जो है वहां के वो डिवाइड हो हो के, डेड सेल्स तो गए लेकिन जो बाकी सेल्स है वो डिवाइड हो के ग्रो होते हैं। ब्लड सेल्स भी नए बनते हैं हमारी बॉडी में, तो वो भी Cell division से ही बनते हैं। तो mitosis is very important for growth of humans, wound healing and even restoration of emaciated cells, जो डेड सेल्स वगैरह है, तो वो जो हर सेल की एक लाइफ होती है तो नए सेल से रिप्लेस होता है। तो ये है Mitosis. ये होता है, याद रखना है हमको, सोमैटिक सेल्स में और स्टेम सेल्स में। जो नए बच्चा, स्टेम सेल्स मतलब नए नए जो सेल्स है जिनको कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं हुआ है, जो अभी तक कोई स्पेसिफिक टाइप ऑफ सेल नहीं बने हैं। जैसे स्पेशली जो जब बच्चा पैदा हुआ होता है, जब पैदा होने से भी पहले जब बच्चा फॉर्म हो रहा होता है, तो वो नौ महीने में जो इनिशियल टाइम होता है, जो फीटस होता है, तब वो सेल्स उसके स्टेम सेल्स होते हैं इनिशियल स्टेज में। और फिर वो तो सोमैटिक और स्टेम सेल्स में Mitosis होगा और मियोसिस जो है वो सिर्फ जर्म सेल्स में होगा। वो क्यों जर्म सेल्स में होगा, कैसे होता है, वो हम डिटेल में देखेंगे अभी। अब आया मियोसिस। मियोसिस का डायग्राम भी यहाँ दिया गया। उससे पहले हम Mitosis के थोड़े डायग्राम्स देख लेंगे। ये हमने ऑलरेडी देखा, तो अभी और डिटेल में समझेगा। ये दो क्रोमोसोम्स है, इसके sister chromatids बने, मतलब ये नंबर डबल हुआ, टू एन का फोर एन हो गया, मतलब ये वन पेयर ऑफ chromosome है। तो ये जो दो क्रोमोसोम्स है ये अभी sister chromatids बन गए इसके, तो ये दो क्रोमैटिड पेयर्स बन गए। फिर उसके बाद ये आप देखते Mitosis शुरू होता है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टेलोफेज। तो यहाँ पे ये जो है स्पिंडल फाइबर्स बन के आप देख रहे हैं कैसे ये जो हर एक sister क्रोमैटिड इसका एक इसका एक ऊपर जा रहे हैं। तो ये दो फिर डॉटर न्यूक्लियर बनेंगे और डॉट फिर डॉटर सेल्स, फिर से वैसे ही सेम ये रेप्लिकेट हो गया, डबल हो गया। तो ये है Mitosis. या डिटेल में भी दिया गया है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रोफेज क्रोमोसोम्स पेयर अप होते हैं, मेटाफेज में ये आप देख रहे हैं स्पिंडल फाइबर्स बन रहे हैं और क्रोमोसोम्स इक्वेटर में लाइन अप हो जाते हैं और फिर इक्वेटोरियल प्लेन में, और फिर ये एनाफेज में sister chromatids अलग हो जाते हैं और टेलोफेज में फिर न्यूक्लियर डॉटर न्यूक्लियर और फिर डॉटर सेल्स बन जाते हैं साइटोकिनेसिस के बाद। तो ये टू एन है, ये भी टू एन है, डिप्लॉइड, टू एन इसको डिप्लॉइड कहते हैं।
डिप्लॉइड सेल्स। इसके अलावा होते हैं हैप्लॉइड सेल्स। हैप्लॉइड सेल्स मतलब उसके अंदर N, N number of chromosomes है। तो cells with only one set of chromosomes, that is one gene from each trait, are called haploid. और टू एन मतलब के डिप्लॉइड। तो haploid cells actually germ cells के टाइम पे आएगा। All gametes, sex cells are haploid cells, and haploid cells जो है मियोसिस से बनते हैं और डिप्लॉइड सेल्स जो है Mitosis से बनते हैं। तो all somatic cells are diploid cells. Somatic cells मतलब जनरल बॉडी सेल्स सारे। तो ये है। तो डिप्लॉइड सेल्स के लिए Mitosis होता है और हैप्लॉइड सेल्स बनाने के लिए हमको मियोसिस समझना है, जो हम आगे अभी देखेंगे। और यहाँ पे वही दिया गया है कि कैसे जो डीएनए होता है, chromosome होता है, chromosome स्ट्रैंड ऐसे पतला सा स्ट्रैंड होता है, फिर उसके ऊपर क्रोमैटिन डीएनए स्ट्रैंड फर्स्ट, ये देखो, फिर क्रोमैटिन स्ट्रैंड जो है डीएनए कवर्ड विथ हिस्टोन्स, वो chromosome होता है। और क्रोमैटिन फिर यहाँ पे सेंट्रोमर बनता है और फिर ये थिक कंडेंस होके ऐसे दिखता है। और ये जो है उसी से ये दो पैर में आ गया है, मतलब ये एक ही स्ट्रैंड है जिसके दो पैर बन जाते हैं, ऐसे दो जोड़ी बन जाती है ऐसे sister chromatids. फिर ये रहा, तो ये Mitosis ही हमने ऑलरेडी समझ लिया है, ये रहा। और फिर आया मियोसिस। अब मियोसिस समझने के लिए हम देखते हैं क्या है। तो मियोसिस दो स्टेज में होता है, मियोसिस वन होता है और फिर मियोसिस टू होता है। तो मियोसिस वन में क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन और crossing over occurs between homologous chromosomes. तो अब Homologous chromosomes क्या है वो समझना जरूरी है। Homologous chromosomes are not sister chromatids. तो Homologous chromosomes क्या होते हैं वो हम देखेंगे। और इसके अंदर दो हैप्लॉइड सेल्स बनते हैं, हमने देखा डिप्लॉइड और हैप्लॉइड। डिप्लॉइड में टू एन होता है नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, हैप्लॉइड में एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। तो वो हम देखेंगे Homologous chromosomes कैसे क्रॉसिंग ओवर होती है वो देखेंगे हम। तो Homologous chromosomes क्या होते हैं, ये Homologous chromosomes है, मतलब पेयर वन, हर एक पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स है Homologous chromosomes. हमने देखा 22 पेयर्स ऑटोसोम्स होते हैं, तो ये सारे होमोलोगस होते हैं। सेक्स क्रोमोसोम्स जो होते हैं एक्स एक्स है तो होमोलोगस है, एक्स वाई है मेल्स में तो वो होमोलोगस नहीं है। तो होमोलोगस पेयर मतलब ये एक्चुअली एक pair of chromosome, one pair दिया गया है। ऐसे तो 23 पेयर्स है ह्यूमंस में, तो हर एक पेयर के साथ यही सेम चीज हो रही है। डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के लिए हम सिर्फ एक ही बता रहे कि ये जो एक पेयर है, वन पेयर ऑफ chromosome, जो एक मदर से आया एक फादर से आया, तो इसके अंदर कैसे होता है मियोसिस में, जो मियोसिस वन है उसके अंदर डीएनए रेप्लिकेशन एंड रिकॉम्बिनेशन होता है। मतलब इनका जो हमने ऑलरेडी देखा नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो है टू एन होते हैं हर एक सेल में, तो यहाँ पे भी cell two N number of chromosomes है। अब इनको क्या हो रहा है, इनका डिवीजन हो रहा है। तो इसके अंदर मियोसिस में, मियोसिस वन में इन ये जो है डबल होगा ही, टू एन का फोर एन बनेगा, मतलब sister chromatids बन गए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रेड भी दो हो गए, ब्लू भी दो हो गए, तो ये दो sister chromatids बन गए। और मियोसिस वन में अब ये दोनों क्रोमोसोम्स जुड़ जाएंगे, ये एक जोड़ी में थे ना, पेयर, फर्स्ट पेयर था ये, तो ये दोनों जुड़ जाते और आपस में इनका एक्सचेंज होता है, थोड़ा रेड का ब्लू के पास आया, ब्लू का रेड के पास आया, ऐसे होता है डीएनए रिकॉम्बिनेशन एंड रेप्लिकेशन।
और फिर पूरा डिवीजन होके दो सेल्स बनते हैं। तो पूरा डिटेल में हमारा यहाँ पे मियोसिस में भी प्रोफेज वन होता है, meta metaphase one, anaphase one, telophase one. तो प्रोफेज वन में भी पांच स्टेजेस होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि टेक्स्ट बुक के पीछे इसका, इसके ऊपर सवाल भी है। प्रोफेज वन के पांच स्टेजेस को एक्सप्लेन करो और even objective type question fill in the blank में भी सवाल है प्रोफेज वन के ऊपर। तो इसलिए हमको ये हर एक फेज का नाम भी पता होना चाहिए जो हमने यहाँ पे डिटेल दिया है। आप देख सकते हैं मियोसिस का प्रोफेज वन है, उसके पांच स्टेजेस जो है उनके नाम है लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेचिटीन, डिप्लोटीन और डायकिनेसिस। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्रोमोसोम sister chromatids बन गए हैं, अब दोनों जुड़ गए। जाइगोटीन स्टेज में आप देख रहे हैं दोनों जुड़ गए। फिर उसके बाद जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हो रहा है, देखो पर्पल पिंक थोड़ा थोड़ा एक्सचेंज हो जाता है, तो वो अलग अलग ही बन जाते हैं फिर। और फिर डिप्लोटीन और डायकिनेसिस प्रोफेज वन कंप्लीट हो जाता है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, उसके बाद आएगा मेटाफेज। तो ये प्रोफेज वन के बाद मेटाफेज में वही होगा, ये जो अभी जो दो, इसलिए यहाँ लिखा गया है Homologous chromosome जो है उनमें क्रॉसिंग ओवर होता है, sister chromatids नहीं। तो ये Homologous chromosomes में क्रॉसिंग ओवर होके अब ये दोनों ही अलग अलग हो गए, मतलब Homologous chromosomes ही आधे आधे फिर सेपरेट होते हैं। स्पिंडल फाइबर्स बन के मेटाफेज में आप देख सकते हैं इक्वेटोरियल प्लेन में अरेंज हो गए और फिर स्पिंडल फाइबर्स से पुल होके दो डॉटर न्यूक्लियर बने और फिर साइटोप्लाज्म भी अलग होके दो डॉटर सेल्स बने। तो ये टू एन था जो मेन सेल था, टू एन से स्टार्ट हुआ, डिप्लॉइड सेल था, और ये जो दो डॉटर बने टेलोफेज वन के बाद ये हैप्लॉइड है। तो इसके अंदर एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स है, दोनों को एक एक मिला है। तो जो क्रोमोसोम्स थे वो sister chromatid से अलग नहीं हुए, एक एक पेयर ही क्रोमोसोम अलग हुआ है। तो ये टेलोफेज वन के बाद जो है हमने देखा यहाँ पे देखो meiosis two is just like mitosis. अब जो ये दो बने हैं दोनों का डिवीजन होगा यहाँ पे, फिर ये जो है sister chromatids अलग हो रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो sister chromatids अलग हुए और दो फिर से वही है मेटाफेज टू, एनाफेज टू और फाइनली टेलोफेज में न्यूक्लियस अलग हो गए, दो डॉटर न्यूक्लियर और दो डॉटर सेल्स। तो हर एक हर एक जो यहाँ पे से डॉटर सेल आए उनके दो डॉटर बन रहे, मतलब ये चार डॉटर सेल्स हो जाएंगे, दोनों का हो रहा है। तो वही लिखा हुआ है यहाँ पे कि meiosis two is just like mitosis, the two haploid daughter cells formed in meiosis one undergo division by separation of recombined sister chromatids. So sister chromatids recombined है, रेड ब्लू इंटरचेंज मिक्स होके, तो उनका फिर डिवीजन होता है और फोर हैप्लॉइड डॉटर सेल्स बनते हैं। तो इनके अंदर एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं। Daughter cells are formed from one, तो four n haploid daughter cells are formed from one diploid two n cell. और ये हर एक डॉटर सेल जो है अलग है, मतलब हर एक एक दूसरे से भी अलग है, ये ब्लू ब्लू रेड रेड है, ये रेड ब्लू यहाँ पे है, ये थोड़ा अलग, ये अलग। हर एक डॉटर सेल एक दूसरे से भी अलग है और पेरेंट सेल से भी अलग है। तो मियोसिस में ऐसे चार अलग टाइप के डॉटर सेल्स बनते हैं, each one genetically different from parent cell and from each other too. While mitosis जो होता है उसके अंदर एग्जैक्टली सेम बनते, तो वो फर्क है मायोसिस, मियोसिस और माइटोसिस में। तो ये डिटेल में और भी फेज वन दिया गया है प्रोफेज में कि हर एक स्टेज में भी क्या हो रहा है। लेप्टोटीन में आप देख रहे हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है यहाँ पे, जो उसके अंदर जो ये क्रोमोसोम्स है ये कंडेंसेशन हो रहा है उनका। फिर दो जो Homologous chromosomes है वो उनके बीच में एक्सचेंज हो रहा है, सिनेप्सिस हो रहा है, मतलब कनेक्ट हो रहे हैं, और फिर क्रॉसिंग ओवर हो रहा है पैचिटीन में। डिप्लोटीन में आप देख रहे हैं यहाँ पे जो ये सिनेप्स जो कनेक्ट हुए थे अब वो अलग हो रहे हैं, और फिर डिसोल्यूशन ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होके डायकिनेसिस होके ये कंप्लीट हो जाता है प्रोफेज वन। फिर आता है मेटाफेज वन और एनाफेज, टेलोफेज वन, और फिर मियोसिस वन कंप्लीट होके दो हैप्लॉइड जर्म सेल्स बनते हैं और फिर उनका डिवीजन होता है जिससे चार हैप्लॉइड जर्म सेल्स बनते हैं। तो ये मियोसिस टू होता है। फिर आपके बुक में एक ट्राई दिस करके एक एक्सपेरिमेंट दिया गया है, तो आपको इसके लिए एपरेटस चाहिएगा, conical flask, glass slides, compound microscope और एक मीडियम साइज ऑनियन और आयोडीन सोल्यूशन वगैरह चाहिएगा। तो आप ये मीडियम साइज ऑनियन को एक ग्लास में, फ्लास्क में पानी भर के उसको रखिए ऐसे कि उसके रूट्स जो है वो पानी से टच करे, और फिर उनको चार पांच दिन तक रखे ऐसे, तो रूट्स जो है ग्रो होने लगेंगे। फिर वो रूट को टिप्स को कट करके उनको एक वॉच ग्लास ग्लास के ऊपर रखना है, उसके ऊपर आयोडीन डाल के उसको स्लाइड को प्रेस करके एक ग्लास स्लाइड प्रिपेयर करके उसको फिर कंपाउंड माइक्रोस्कोप के नीचे देखना है। तो आपको Cell division के फेजेस उसमें क्लियरली दिखेंगे। तो ये एक्चुअल इमेज दिया गया है ऑनियन रूट के और ये डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन। तो ये आप देख सकते हैं ये प्लांट सेल है, तो सेल वॉल भी है, ये न्यूक्लियस है। तो ये न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स आप देख सकते हैं, थ्रेड लाइक थिन है। फिर जो है Cell division जब स्टार्ट होता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है प्रोफेज, जिसके अंदर आप देख रहे हैं sister chromatids बन रहे हैं, स्पिंडल फाइबर्स फाइबर्स भी आ गए हैं। फिर ये इक्वेटोरियल प्लेन में मेटाफेज में जो है क्रोमोसोम्स अरेंज हो रहे हैं, स्पिंडल फाइबर्स उनको पुल कर रहे हैं, और एनाफेज में ये सेपरेट हो गए और फिर दो डॉटर न्यूक्लियस बन गए। फिर साइटोप्लाज्मिक डिवीजन के बाद, साइटोकिनेसिस के बाद सेल प्लेट यहाँ पे एक बनेगी जिससे ये दो अलग सेल्स बन जाएंगे। तो ये फेजेस ऑफ Mitosis है ऑनियन में। फिर फाइनली आपकी बुक में अब है यूज योर ब्रेन पावर, छह सवाल है, ये इंपॉर्टेंट है। पहला सवाल है what do you mean by diploid cells. तो हम ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं डिप्लॉइड सेल्स क्या होते हैं। तो डिप्लॉइड सेल्स मतलब के जिसके अंदर नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जो है पेयर्स में टू एन होते हैं, मतलब जैसे 46 क्रोमोसोम्स हो गए तो उसको डिप्लॉइड सेल्स कहते हैं। तो सारे हमारे बॉडी के सोमैटिक सेल्स जो है वो डिप्लॉइड सेल्स है।
और सोमैटिक सेल्स, स्टेम सेल्स। फिर दूसरा सवाल है what do you mean by haploid cells. Haploid cells में आधे नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ होते, तो जो चार, अ, डॉटर सेल्स बने मियोसिस में वो हैप्लॉइड सेल्स बनते, उनके अंदर नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ हो जाते, मतलब 23 क्रोमोसोम्स होते हैं उसमें, 23 पेयर्स नहीं, 46 नहीं, एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, तो उसको हैप्लॉइड सेल्स बोलते हैं। What do you mean by homologous chromosomes? तो जो पेयर में क्रोमोसोम्स होते हैं, जैसे फर्स्ट पेयर 23 पेयर्स होते हैं, तो जो दो पेयर्स एक मदर से आया एक फादर से आया, हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, वो Homologous chromosomes होते हैं उनको, और ये एक एक क्रोमोसोम नंबर 1 2 3 ऐसे करके 23 पेयर्स होते हैं, तो वो Homologous chromosomes होते हैं। और चौथा सवाल है whether the gametes are diploid और हैप्लॉइड। गैमीट्स मतलब जर्म सेल्स, सेक्स सेल्स, तो ये हैप्लॉइड होते हैं कि डिप्लॉइड होते हैं? तो गैमीट्स जो होते हैं वो, अ, सेल्स जो है that give rise to gametes are diploid, मतलब जिससे गैमीट्स बनते हैं वो डिप्लॉइड सेल्स है, पर जब गैमीट्स बन जाते हैं वो गैमीट्स खुद हैप्लॉइड सेल्स है। तो दो हैप्लॉइड गैमीट सेल्स, अ, जो है दे अंडरगो फर्टिलाइजेशन, मतलब एक मदर से एक फादर से हैप्लॉइड सेल्स जो होते हैं उनका फर्टिलाइजेशन होता है, और फिर उन दोनों के फर्टिलाइजेशन से जो सेल बनता है वो डिप्लॉइड होता है, मतलब मदर का फादर का दोनों का आधा आधा आ जाता है और एक डिप्लॉइड सेल बनता है, तो वो होता है फर्टिलाइजेशन। तो gamete cells are haploid. Why? Because after combination of gamete cells of parents तो डिप्लॉइड सेल बनेगा, जिससे बच्चा पूरा ग्रो होगा, वो एक सेल से फिर पूरा बच्चा ग्रो होता है। And how are haploid cells formed? तो हैप्लॉइड सेल्स कैसे बनते हैं? तो मियोसिस से। डिप्लॉइड सेल्स अंडरगो मियोसिस और फिर इसके अंदर फिर हैप्लॉइड सेल्स बनते हैं विच आर जर्म सेल्स। और what is the importance of haploid cells? तो इंपॉर्टेंस ऑफ कोर्स हैप्लॉइड सेल्स का है, अगर हैप्लॉइड सेल्स नहीं होंगे तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगा? Takes place through haploid cells, meiosis होगा, उनके फिर, अ, जो है हैप्लॉइड सेल्स बनेंगे, उनका कॉम्बिनेशन होगा तो जो है न्यू सेल बनेगा, जिससे पूरा एक ऑर्गेनिज्म बनेगा, जो है इंडिविजुअल बनेगा। तो that is the importance of haploid cells. तो दैट इज इट, इससे हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। Thank you.
Subscribe to our YouTube channel and click the bell icon to never miss any new updates.